Good morning students, let's read chapter 29 the ice girl. Ice बर्फ़ को बोलते हैं, गर्ल लड़की मीन्स बर्फ़ की लड़की। अ लॉन्ग टाइम एगो, बहुत पहले की बात है। In the country of New Zealand, New Zealand की कंट्री में there lived a man and his wife. वहाँ एक आदमी और उसकी वाइफ रहते थे। They love children so much that they often played with children living in their neighbourhood. वो बच्चों को बहुत पसंद करते थे, कई बार वो अपने नेबर्स के बच्चों के साथ खेलते थे। तो the wife felt sad to see other children playing happily. तो उसकी वाइफ जो थी वो बहुत सैड होती थी कि दूसरों के बच्चे खेलते हैं। She wanted a child too, उसे भी एक चाइल्ड चाहिए था। वन विंटर, एक बार सर्दी में, इट स्नोड हैवीली, एक बहुत भारी बर्फ़ पड़ रही थी। The husband had an idea, उसके हस्बैंड को एक आइडिया आया। He collected some snow and made it in the shape of a girl. उसने कुछ स्नो इकट्ठी की और उसकी गर्ल बना दी। He called his wife outside, उसने अपनी वाइफ को बाहर बुलाया and showed her what he had made, और उसे दिखाया कि उसने क्या बनाया है। अ फेरी सो देम, फेरी यानी एक परी उन्हें देख रही थी। She saw how much the woman wanted a child, उसने देखा कि वुमेन चाइल्ड को कितना चाहती है। तो she took pity on her, उसको उस पर थोड़ा दया आई and brought the snow figure to life, और उसने स्नो फिगर जो बनाई हुई थी, बर्फ़ की फिगर, उसमें लाइफ डाल दी, यानी उसमें जान डाल दी। The man and his wife were overjoyed, man और उसकी वाइफ बहुत खुश हुए। Now their wish had come true, क्योंकि अब उनकी विश ट्रू हो गई थी, उनकी विश सच्ची हो गई थी। They named the girl Louisa and called her their very own daughter. उन्होंने उस लड़की का नाम लुइसा रखा और उसे अपनी बेटी बनाया। The girl began to stay with them, stay with them. लड़की ने उनके साथ रहना शुरू कर दिया। She filled the house with her laughter, वो पूरे घर को अपनी हंसी से भर देती थी। And brought her parents a lot of joy, उसने अपनी पेरेंट्स को बहुत खुश कर दिया था। They let her do whatever she wanted, उसके पेरेंट्स उसे करने देते थे जो वो चाहती थी। But the wife warned her, but उसकी वाइफ जो थी मैन की, उसे वार्निंग दे रखी थी, you can do what you want, यानी तुम जो चाहती हो वो कर सकती हो। गो वेयर यू वांट, जहाँ चाहती हो वहाँ जा सकती हो। डियर डॉटर, मेरी प्यारी बेटी, ओनली रिमेंबर, बस एक बात याद रखना, fire is your greatest enemy, यानी फायर आग तुम्हारी सबसे बड़ी दुश्मन है। Never go near the fire, fire के पास कभी मत।